Hello friends, welcome to Impetus classes. Ratio and proportion के पार्ट टू या लेक्चर टू में आपका स्वागत है। आई होप आपने प्रीवियस लेक्चर ज़रूर देखा होगा। अगर ना देखा हो तो पहले प्रीवियस लेक्चर जाके देख लें और फिर इस वाले लेक्चर को देखें, जिससे कि आपको पूरा बेसिक्स कायदे से एकदम समझ में आ जाए और इस पार्ट में लगभग हमारा बेसिक्स जितना भी है कंप्लीट हो जाएगा। फिर इसके बाद हम करेंगे क्वेश्चंस। नेक्स्ट जो वीडियो होगा वहाँ से हम क्वेश्चंस करेंगे। 50 टू 60 क्वेश्चन जो भी इंपॉर्टेंट होते हैं RATIO के एंड PROPORTION चैप्टर के, उसको उसमें कंप्लीट कर लेंगे। तो जहाँ प्रीवियस वीडियो ख़त्म हुई थी वहाँ हमने सीखा था कि आपको एक टोटल क्वांटिटी दी गई थी और उसका RATIO दिया गया था। आपको उस क्वांटिटी को उस RATIO में डिवाइड करके बताना था कि जो RATIO है उसकी एक्चुअल वैल्यू कितनी होगी। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा अलग सीखेंगे। यहाँ हमको क्या है, एक पार्ट दिया गया है और हमको टोटल क्वांटिटी निकालनी है और बाकी वैल्यू निकालनी है। अब देखिए, मान लेते हैं एक क्वांटिटी एम है, कोई क्वांटिटी एम है, ये दो पार्ट में है। दो पार्ट का कौन सा RATIO दिया गया है, ये जैसे ए बी, ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, मतलब हमको चारों के लिए सॉल्व करना है। और फिर लिखा कि अगर पहला पार्ट कितना हो, 600 हो, तो आपको दूसरा पार्ट निकालना है और एम की वैल्यू निकालनी है। अगर हम मान लेते हैं एम को ए जो दिया गया सिक्स RATIO फाइव में हमने डिवाइड करा है, कैसे डिवाइड किया है, सिक्स RATIO फाइव में, और पहले पार्ट की वैल्यू दी गई है 600, इसकी वैल्यू कितनी है 600, तो हमको इस पार्ट की वैल्यू निकालनी है और एम की वैल्यू निकालनी है। अब देखिए जरा, 6 की वैल्यू 600 के बराबर, अगर 6 इज इक्वल टू 600 तो 1 की वैल्यू 100, अगर 1 की वैल्यू 100 तो 5 की वैल्यू 500, अगर 5 की वैल्यू 500 आ गई तो एम क्या होगा, एम भाई सम तो होगा सिक्स प्लस फाइव इलेवन। मैं सिक्स RATIO फाइव में अगर कोई चीज़ ब्रेक हुई है तो टोटल क्या होगा, सिक्स प्लस फाइव इलेवन ही तो होगा। तो एम की वैल्यू क्या होनी चाहिए, 11, और तो वैल्यू क्या हो जाएगी, इलेवन इंटू हंड्रेड इलेवन हंड्रेड। ठीक, आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अगर 11 कैसे आए इसमें थोड़ा कंफ्यूजन भी हो तो पहले समझ लीजिए कि RATIO को ऐड कर देंगे वही एम होगा। फिर भी प्रॉब्लम हो तो देखिए 600 और 500 को भी ऐड कर देंगे तब भी एम आ जाएगा। अब इसी चीज़ को एम को दोबारा ब्रेक करा गया है 12 और 13 में, 12 में और 13 में। फिर पहले पार्ट की वैल्यू अभी भी 600 ही है क्योंकि हर क्वेश्चन में वही रहेगी। तो अगर 12 की वैल्यू 600 तो 1 की वैल्यू 50, अगर 1 की वैल्यू 50 तो 13 की वैल्यू 650। एम की कितनी वैल्यू होगी, देखिए एम कितना होगा, 12 प्लस 13 कितना हो जाएगा 25। 1 की वैल्यू कितनी है, 50 है, 1 की वैल्यू कितनी है, 50 है, तो 25 इंटू फिफ्टी कितना हो जाएगा, 1250। ये चीज़ समझ में आ गई। इसके अलावा टोटल वैल्यू एम की एक तरीका और भी है कि एम की टोटल वैल्यू कैसे निकाल लेंगे हम, 600 प्लस 650, आप इन दोनों के भी ऐड कर दें तब भी आपको एम की वैल्यू आ जाएगी। तो आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। दो क्वेश्चन और बचे हैं तो हम स्लाइड को डिलीट कर देते हैं और फिर से इन दो क्वेश्चंस को भी सॉल्व कर लेते हैं। तो चलिए आप करते हैं नेक्स्ट दो क्वेश्चंस को और।
फिर से वही क्वांटिटी एम है, अब इसको बांटा गया है इसके अकॉर्डिंग, किसमें बांटा गया है भाई, फोर RATIO एटीन में, फोर RATIO एटीन में। पहला पार्ट दिया गया सिक्स हंड्रेड, पहला पार्ट कितना है सिक्स हंड्रेड। अगर फोर की वैल्यू सिक्स हंड्रेड के बराबर है तो वन की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, six hundred upon four, that is equal to one fifty. अगर वन की वैल्यू वन फिफ्टी है तो उसकी वैल्यू कितनी होगी, एटीन इंटू वन फिफ्टी, वो कितनी हो जाएगी भाई, एटीन इंटू फिफ्टीन, एटीन फाइव या नाइन्टी, तो हो जाएगी ट्वेंटी सेवन हंड्रेड। तो एम क्या होगा, एटीन प्लस फोर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी टू। तो ट्वेंटी टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी टू इंटू वन फिफ्टी। इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो आपका एम की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। फिर है ट्वेंटी फाइव RATIO ट्वेंटी वन, एम को फिर यहाँ बांटा गया किसमें, ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी वन में। एक मिनट रुक जाते हैं, थोड़ा इसी क्वेश्चन में एक ट्विस्ट और है, उसको भी समझ लेते हैं। तो इसको रफ कर दें। ट्विस्ट ये है कि एम को ही बांटा गया था फोर और एटीन में। अगर लेकिन हम अभी भी देखो इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, तो टू टू जा फोर, टू RATIO नाइन। अब देखो हमने सिंप्लीफाई कर दिया, हम चेक करते हैं क्या हमारा आंसर अभी वही आता है। देखिए टू की वैल्यू सिक्स हंड्रेड, तो वन की वैल्यू थ्री हंड्रेड। अगर वन की वैल्यू थ्री हंड्रेड तो नाइन की वैल्यू नाइन इंटू थ्री हंड्रेड कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड। और एम कितना हो जाएगा, nine plus two, nine plus two कितना हो जाएगा, इलेवन। और इलेवन इंटू थ्री हंड्रेड करेंगे तो आंसर कितना आएगा, थर्टी थ्री हंड्रेड। ठीक है, कितना आ जाएगा, थर्टी थ्री हंड्रेड। जरा देखें यहाँ आ रहा है फिफ्टीन टू जा थर्टी और फिफ्टीन टू जा थर्टी और थ्री, थर्टी थ्री हंड्रेड देखिए आ रहा है। तो हमको यह समझ में आया इस, इस चीज़ से कि अगर हम जो हमको RATIO दिया गया उसको सिंप्लीफाई भी कर लेंगे तो भी हमारा आंसर में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और अभी कैसे हमने आया, हमने आपको प्रीवियस वीडियो की सबसे शुरुआत में सिखाया था कि अगर कोई भी RATIO दिया गया है उसको आप डिवाइड करते हैं किसी भी नंबर से या मल्टीप्लाई करते हैं तो उस RATIO में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हमने यहाँ क्या किया है, टू से डिवाइड तो किया है, यही सिंप्लीफिकेशन होता है। डिवाइड कर दिया, टू बाई नाइन आ गया। ठीक है, तो आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब डी वाला बचा है, इसे आपको खुद से करना है और जो भी आंसर आए उसे नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर लेना है। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। इसमें क्या दिया गया भाई, एक क्वांटिटी एम है जो डिवाइड की जा रही है दो पार्ट्स में और यहाँ पे सेकंड पार्ट दिया गया आपको सिक्स हंड्रेड। बहुत बढ़िया, एम है दो पार्ट्स में डिवाइड की जा रही है और सेकंड पार्ट की वैल्यू है सिक्स हंड्रेड। आपको बताना दूसरा जो वैल्यू, दूसरा पार्ट बताना है और एम की वैल्यू बतानी है। किस रेशियो में डिवाइड की जा रही है, पहले दिखा है ना एज गिवन बिलो, तो जो RATIO दिए गए A B C D in RATIO में डिवाइड किया गया। तो पहले उसको डिवाइड किया गया ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव में। देखिए क्या सिंप्लीफाई हो सकता है, नहीं हो सकता। ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव क्या है, दोनों ही एक दूसरे के को प्राइम, मतलब एक दोनों से इनके बीच का कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। ठीक है, तो इसकी वैल्यू दी गई है सिक्स हंड्रेड। अगर ट्वेंटी फाइव की वैल्यू सिक्स हंड्रेड तो वन की वैल्यू फोर्टी। कैसे आई, सिक्स हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी फाइव। ठीक है, डिवाइड करना आपको आना चाहिए। तो फोर्टी होगी कि क्या होगा, चेक कर लेते हैं भाई, हम ही को नहीं आया। देखिए तो हो जाता है कभी कभी भाई, तो क्या हो जाएगा? ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फोर होगा। हमने फोर को ये देखा, टू भूल गए, तो वन की वैल्यू कितनी आ गई? ट्वेंटी फोर। अगर वन की वैल्यू ट्वेंटी फोर तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? ट्वेंटी फोर, ये वाली ट्वेंटी फोर इंटू हमारा वन की वैल्यू ट्वेंटी फोर, ठीक है। ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर कितना हो गया? Five seventy six. एम कितना है? ट्वेंटी फाइव प्लस ट्वेंटी फोर मतलब ट्वेंटी नाइन, तो ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? अगर वन की वैल्यू ट्वेंटी फोर है तो ट्वेंटी नाइन की value twenty nine into twenty four, इसको आप सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। इसको जो भी आप करेंगे आपका आंसर आ जाएगा, आंसर आएगा आपका वन वन सेवन सिक्स, ठीक है। I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब फिर नेक्स्ट है, एम क्वांटिटी को डिवाइड करा गया फिर दो पार्ट में। अब डिवाइड किया गया ट्वेंटी वन और ट्वेंटी फोर में। देखिए ये सिंप्लीफाई हो सकता है, तो थ्री सेवन जा थ्री एट जा, मतलब सेवन रेशियो एट में करा गया है, ठीक है भाई। क्या हो गया, बन क्यों नहीं रहा, देखते हैं इसको क्या हो गया। एकदम इस तरह थोड़ा सा फॉल्ट आ जाता है भाई, देखते हैं इसको रफ करते हैं।